फ्रेंड, आज हम लेकर आए हैं बहुत ही मज़ेदार, सॉफ्ट सा, टेस्टी सा, स्वीट स्वीट पूड़ी की रेसिपी, meethi Puri ki recipe गाइस। तो नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका अपना channel BR UP Vandana kitchen में। तो गाइस, आज हम meethi Puri बनाएँगे, तो चलिए बनाते हैं इसे। तो ले लिया मैंने डेढ़ से दो सौ ग्राम पानी और दो सौ ग्राम मैंने चीनी ले लिया है। पानी हमारा डेढ़ सौ ग्राम रहेगा, ज़्यादा पानी नहीं लेना है पहले। और चीनी को मेल्ट करेंगे हम फ्रेंड। और ये मेरा गुनगुना पानी है, गर्म पानी है, जितना आपका हाथ सह जाए उतना है। आटा ले लिया है चार सौ ग्राम, उसमें डालेंगे हम मीठा सोडा आधा छोटा चम्मच, एकदम ज़रा सा अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद चीनी मिला हुआ गर्म पानी से आटे को एकदम सॉफ्ट सा डो लगाना है। गाइस, पानी इतना गर्म रखिएगा जितना आपका हाथ सहले, ज़्यादा गर्म पानी हमें नहीं डालना है। तो चलिए फटाफट अपना आटा लगा लेते हैं मीठे पानी से। इस तरह से जब हम meethi Puri बनाएँगे गाय तो बहुत सॉफ्ट सा फूला फूला पूड़ी होगा और बच्चे इसे बहुत शौक से खाते हैं। इस रेसिपी को बना के गाइस आप बच्चों को लंच में दे सकते हैं या सुबह के नाश्ते में भी आप प्रयोग कर सकते हैं इसे सब्जी के साथ। तो गाइस हम अपना आटा लगा लेते हैं। सॉफ्ट सा चाहिए, एकदम टाइट डो नहीं चाहिए, क्योंकि हम गर्म पानी से आटा लगा रहे हैं तो आटा जब ठंडा होता है तो एकदम सख्त हो जाता है। इसलिए मैं बोल बार बार बोल रही हूँ कि एकदम सॉफ्ट डो लगाना है कि आटा ठंडा भी होगा तभी एकदम नरम ही रहेगा। तो थोड़ा सा हाथों में ऑयल लगाते हुए आटे पे लगा लेंगे, चिकना कर लेंगे ताकि आटा हमारा सूखे ना ऊपर से। आप आटा देख के ही अंदाज़ा लग रहा होगा आपको कि ये कितना सॉफ्ट है, एकदम सॉफ्ट, इतना सॉफ्ट कि पूछिए नहीं। आपको बस हाथ लगाने से ही एकदम पता चल जा रहा होगा। तो आटा हमारा रेडी है। इधर कढ़ाई रख दिया है गैस पे गर्म होने के लिए। इसमें डाल देंगे हम रिफाइंड ऑयल। चाहे तो आप इसे देसी घी में भी बना सकते हैं या मस्टर्ड ऑयल में भी, जिस ऑयल का आप प्रयोग करते हो उस ऑयल का प्रयोग करें। तो इधर तेल को रख देंगे गर्म होने के लिए और आटे का अच्छे से आटे को चकले पर मलते हुए इक्वल साइज का हम लोई बना लेंगे, काट लेंगे। एक ही बार लोई काट लेने से अच्छा रहता है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। तो चलिए फटाफट लोई काट लेते हैं। और लोई को चिकना करते हुए सूखा आटा लगा ले या चाहे तो थोड़ा सा आटे के लोई में थोड़ा सा ऑयल लगा ले, थोड़ा सा चकले पर लगा ले, नहीं तो सूखे आटे से भी पूड़ी बहुत अच्छे से बिल जाती है। तो पूड़ी को, लोई को पूड़ी के आकार का बेल लेना है गाय। एक बार में आप चार पाँच छः पूड़ी रेडी करके रख ले ताकि तलने में आपको दिक्कत ना हो, क्योंकि जब तेल गर्म होता है तो पूड़ी तैयार होती है तो झटपट बन जाती है। तो फटाफट अपनी पूड़ियाँ बेल लेंगे। आपको जितनी छोटी बड़ी पूड़ियाँ चाहिए उस हिसाब से पूड़ियों को बेल लेना है। और हाँ गाय, नॉर्मल पूड़ी से थोड़ा सा इसे मोटा रखेंगे। थोड़ा सा मोटा बेलना है, इसलिए कि जब पूड़ी ठंडी होती है तो वो टाइट ना हो, नरम ही रहे। तो एक बार में चार पांच हम पूड़ियाँ रेडी कर लेंगे, रेडी करके रख लेते हैं। उसके बाद हम अपना पूड़ी बनाएंगे। तो चलिए फटाफट हम पूड़ी बना के रेडी कर लेते हैं। उसके बाद तलेंगे, तल के दिखाएंगे आपको एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट नरम नरम। तो फ्रेंड हमारा वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिएगा, पूरा पूरा देखिएगा, बीच में स्किप बिल्कुल ना कीजिएगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा फ्रेंड, ताकि इस तरह की जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जाए और उस रेसिपी का आप लुत्फ़ उठा सकें। तो फ्रेंड हमारा तेल गरम हो चुका है, इसमें एक एक पूड़ी डालते जाएंगे और तेल को थोड़ा उछाल उछाल के ऊपर से डालेंगे ताकि पूड़ियाँ अच्छे से फूलें। मैंने पहले नहीं डाला था, पूड़ी को डालते डालते उस पर थोड़ा सा तेल उछालना शुरू कर दें। जब तेल उछालेंगे तो बहुत फूली फूलियाँ बनती हैं और बीच में एक आध पूड़ियाँ जो फट जाती हैं थोड़ा सा, वही पूड़ियाँ नहीं फूलती हैं, बाकी बहुत अच्छे से पूड़ियाँ एकदम फूली फूली होंगी। जैसे मैं तेल उछाल रही हूँ उसी तरह से आप तेल को उछाल लें और मीडियम साइज का पूड़ियाँ बनाइएगा गाइस। और पूड़ियों को गोल्डन ब्राउन होने तक ऐसे ही अलट पलट के हम इसे सेक लेंगे। ये बहुत जल्दी झटपट बन बन जाता है फ्रेंड। एक बार में पूड़ियाँ मैंने इसलिए बोला था कि चार पांच रेडी कर लें, क्योंकि जब आप तलने बैठते हैं तो टाइम नहीं मिलता है बीच में पूड़ियाँ बनाने के लिए, बेलने के लिए।
इसलिए आप एक बार में पाँच छः पूड़ियाँ रेडी करके रख लें ताकि आप झटपट इसे तल सकें। तो गाइस इसी तरह से अपनी हम साड़ी
meethi Puriयों को गोल्डन ब्राउन होने तक इसे अलट पलट के दोनों साइड से सेक लेना है फ्रेंड। ये बहुत ही लाजवाब टेस्टी सा बन के आता है। बच्चों को इसे बनाकर आप लंच में दे सकते हैं या सुबह के ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं, लंच में ले सकते हैं, रात के डिनर में भी इसे ले सकते हैं, सब्जी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगता है, मीठी मीठी पूड़ियाँ सब्जी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं गाइस। तो गाइस एक बार बना के ट्राई कीजिएगा और कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। आया अच्छा बुरा जैसा भी अनुभव हो आप मुझे कमेंट करके अवश्य बताइएगा फ्रेंड। और आगे भी आप बताइएगा कि मैं किस चीज़ पे रेसिपी बनाऊं।
जिस रेसिपी का डिमांड करेंगे, मैं कोशिश करूँगी कि उस रे, रेसिपी को मैं बनाऊँ, आप लोग को दिखाऊँ। तो गाय चलिए फटाफट अपनी सारी पूड़ियाँ इसी तरह से बेल के और तलते जाएँगे। बीच बीच में टाइम मिले तो बेलते जाएँ और तलते जाएँ। बहुत ही जल्दी बन जाता है, झटपट बन जाता है। अगर कोई साथ देने वाला हो तो और जल्दी बन जाता है, वरना अकेले भी बन जाएगा। ये बहुत ही मज़ेदार टेस्टी पूड़ियाँ हैं। सादी पूड़ियाँ खा खा के बोर हो गए हैं तो एक बार इस तरह की पूड़ियाँ ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप बच्चे भी इसे बहुत शौक से खाएँगे। आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं बना के टमाटो सॉस के साथ या जैम के साथ दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से बच्चे एंजॉय करेंगे टिफ़िन को। तो गाइस हमारी मीठी पूड़ियाँ बनके हो गई हैं रेडी। आपको दिखा देते हैं कितनी फूली फूली हुई है और कितना सॉफ्ट भी हुआ है। देख सकते हैं इसकी सॉफ्टनेस। ये बहुत ही मज़े का बना है गाइस, एक बार ट्राई कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।